नमस्कार दोस्तों, आज का पौधा हमारा क्रोटोन का पौधा है, जो कि एक इंडोर प्लांट है और ये अपनी पत्तियों की वजह से फ़ेमस होता है। इसमें आपको बहुत सारी वैरायटी देखने के लिए मिलेंगी। ये जो आप प्लांट देख रहे हैं, ये मैंने कटिंग से तैयार किया था और आप देख पा रहे हो कि कितने अच्छे से ये ग्रो हो रहा है और इसकी हेल्थ कितनी अच्छी है। सबसे पहले टिप, आपकी जो गमले की पुरानी मिट्टी है, आप उसको निकाल कर पूरी तरीके से धूप में सुखा दीजिए। अभी तो क्या है, अभी बरसात का मौसम चल रहा है, लेकिन मैंने पहले ही इस मिट्टी को पूरी तरीके से सुखा लिया था। तो जो भी इसमें हार्मफुल बैक्टीरिया होते हैं वो सभी पूरी तरीके से ख़त्म हो जाते हैं। तो मिट्टी हमारी पूरी तरीके से रिचार्ज हो जाती है। तो आप ये ज़रूर करें। जो क्रोटोन का ये प्लांट आप देख रहे हैं, ये मैंने कटिंग से लगाया था, उसके बाद मैंने इसको इस पॉट में शिफ्ट कर दिया था, इसको रिपोर्ट कर दिया था। इसके बाद आप इसकी ग्रोथ देख रहे हो कितनी अच्छे से हो गई है और इसकी पत्तियों में बहुत ज़्यादा शाइनिंग भी आ चुकी है। अब मुझे इसको क्या करना है, इसको दोबारा से फिर रिपॉट करना है, क्योंकि इसमें इसकी पूरी तरीके से जो है रूट बाउंड हो गई होंगी। ये मिट्टी हमारी पूरी तरीके से जो मैंने धूप में सुखाई थी, ये कुछ दाल के छिलके हैं, वर्मी कंपोस्ट है और सूखी पत्तियाँ हैं और थोड़ा सा वर्मी कंपोस्ट के साथ साथ मैंने थोड़ा सा फंगिसाइड भी लिया है। खाली पॉट करने के बाद देखिए मैं जब प्रूनिंग करती हूँ तो हमेशा जो है पत्तियाँ बचा कर रख लेती हूँ। ये तुजा प्लांट की पत्तियाँ हैं। अब इसको इजीली आप थोड़ा सा टैप टैप करके क्रोटोन प्लांट को आप बाहर निकाल लें। इसके बाद आपको करना होगा कि देख पा रहे हो कि आप इसकी पूरे तरीके से जो है रूट बाउंड हो चुकी हैं। तो ऐसे में आपको जो प्लांट को रिपोर्ट करना ज़रूरी हो जाता है। अगर आप इसको रिपोर्ट नहीं करेंगे तो इसमें क्या होगा, जैसे आप पानी डालेंगे ना और वो पानी बिल्कुल भी पॉट से जो है निकल नहीं पाएगा, जिससे आपके पौधे की जड़ जो है पूरी तरीके से चौबीस घंटे जो है पानी में डिप रहेंगी, जिससे मॉइस्चर ज़्यादा होने के कारण आपका प्लांट पूरा ख़राब हो जाएगा। अभी देखिए मैंने ये निकाल लिया है, पॉट पूरी तरीके से खाली हो चुका है। इसको आप पॉट को खाली होने के बाद धूप में सूखने के लिए छोड़ दें। देखिए पूरी तरीके से इसकी रूट बाउंड हो गई है। फिर आपको तीसरा काम क्या करना है, आप नीचे से कम से कम एक इंची तक इसकी रूट्स इस तरीके से कट कर दीजिए और थोड़ा सा हम इसको जो है इसकी जड़ों को लूज़ भी करेंगे।
लूज़ करने के बाद हम इसको दूसरे पॉट में शिफ्ट करेंगे ताकि इसकी जो जड़ है वो अच्छे से मिट्टी में फैल सके। आप साइड साइड से इसकी हल्की सी मिट्टी को हटा दीजिए, जैसे कि मैंने हटा दिया है। और इसका रिज़ल्ट मुझे बहुत ही अच्छा मिला है, जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग वीडियो में दिखाया। अगर आप इस तरीके से करते हैं तो आपका प्लांट कभी मरेगा नहीं। जो मिट्टी मैंने इसमें डाली थी ना, तो सबसे पहले मैंने उसको पानी दे दिया था, जिससे कि जितनी भी मिट्टी हो वो बैठ जाए। फिर हम अपने प्लांट को रख के देखेंगे, आपको जितना सही लगे। उसके बाद इसमें जो हमने मिट्टी तैयार की है वो प्रॉपर आप साइड साइड में इस तरीके से फिल कर दीजिए। फिर आपको रिपॉट के बाद इसको शेड एरिया में रख देना है। इसके बाद देखिए ये क्रोटोन की प्लांट की मैंने कटिंग लगाई थी और ये भी बहुत अच्छे से चल गई। अब ये जो मैंने दूसरा वाला क्रोटोन इसमें से निकाला था, अब मैं इसको सेरेमिक पॉट में शिफ्ट कर दूंगी। इस तरीके से आप देख रहे हो कितनी अच्छे से इसकी जो है रूट्स निकल कर आई हैं। ये देखिए बहुत अच्छे से ग्रो हुआ है। और ये अगर हम नर्सरी से परचेज़ करते हैं तो आपको ये चालीस रुपये से ऊपर मिलेगा, क्योंकि ये बहुत आसानी से ग्रो हो जाता है और ये पानी में भी ग्रो हो जाता है। देखिए मैंने इसको भी जो है इस पॉट में इसको शिफ्ट कर दिया है। इसके बाद आप इसमें अच्छे से पानी दे दें, इसको भी आप शेड एरिया में रख दें। क्रोटोन का जो प्लांट होता है ना, वो बहुत ही एक इंडोर प्लांट होता है, बहुत ही अच्छी पत्तियों वाला पौधा होता है। कहते हैं कि पौधे को ज़्यादा खाद देने से कुछ नहीं होता है फ्रेंड्स। अगर आप इसको साल में एक बार खाद देंगे तो भी आपका पौधा जो है हेल्दी बना रहेगा। ज़रूरी नहीं है कि ज़्यादा खाद देने से ही आपका प्लांट हेल्दी होगा। बस जब आप इसकी मिट्टी तैयार करते हैं, जिस तरीके से मैंने मिट्टी तैयार की है वो आपको बताया है, यह कुछ नहीं है, ज़्यादा खाद मैंने ऐड नहीं किया है और आप इसका रिज़ल्ट देख ही पा रहे हो। आप इस तरीके से कर सकते हैं कि ये मिलाओ वो मिलाओ, कुछ नहीं, बस सिंपल से आपको काम करने होते हैं। फंगिसाइड हमें इसलिए ऐड करना होता है ताकि इसमें कोई फंगस ना लगे। अगर आप ये टिप्स फॉलो करते हैं तो आपका जो क्रोटोन का प्लांट है वो कभी मरेगा नहीं और हंड्रेड परसेंट ग्रो होगा। इसके बाद देखिए आपको मैं फाइनल लुक आज का दिखा देती हूँ कि आज का मेरा क्रोटोन का प्लांट देखिए कितना हेल्दी हो गया और इसमें से ऑलरेडी मैं तीन कटिंग अभी लगा चुकी हूँ। ये बहुत ही ज़्यादा घना हो गया था, इसकी नई नई पत्तियाँ आप देख रहे हो, येलो कलर की पत्तियाँ आ गई हैं और कुछ रेड कलर की भी हैं। अगर आप इस समय क्रोटोन की कटिंग लगाएंगे तो हंड्रेड परसेंट सक्सेस होगी। आप इस समय क्रोटोन की कटिंग लगा सकते हैं। मैंने कुछ क्रोटोन की कटिंग लगाई है जो कि मैं आपको आगे वीडियो में दिखाऊंगी। अब देखिए यहाँ से आप इसको कट कर सकते हैं और लगा सकते हैं। अब जो मैंने नीचे से इसकी पत्तियाँ हटाई थी ना क्रोटोन की, वहाँ से देखिए इसमें फुटाव शुरू हो गया है।
ये देखिए, मैंने जब कटिंग की थी ना इसकी तो ये कटिंग यहाँ लगाई और ये कटिंग बिल्कुल परफेक्ट चल गई है। इसकी पत्तियाँ बिल्कुल भी आप झुकाव देख रहे हो, बिल्कुल भी नहीं मुरझाई हैं। इसी तरीके से हम कई प्लांट तैयार कर लेते हैं क्रोटोन के। तो इस तरीके से आप भी तैयार कर सकते हैं, बहुत ही सिंपल सा काम है। एक ही प्लांट से आप अपने गार्डन के लिए ढेरों प्लांट बना सकते हैं और क्रोटोन तो हमारा इंडोर प्लांट है जो कि देखने में बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगता है, ज़्यादा हैवी फीडर प्लांट नहीं है तो आप इसको इजीली ग्रो कर सकते हैं। मैंने यहाँ कई तरह के क्रोटोन कटिंग से ही तैयार किए हैं। इस तरीके से आप ज़रूर कटिंग लगाइए, छोटा सा डिस्पोज़ल लीजिए और कटिंग हमेशा जो है छोटे से डिस्पोज़ल में ही लगाइए, क्योंकि उसमें जब हम पानी देते हैं तो ज़्यादा पानी उसमें नहीं आ पाता है, जिससे कटिंग ख़राब होने का ख़तरा भी ख़त्म हो जाता है।
बरसात के दिनों में हवा में नमी रहती है, इसीलिए हमें किसी भी प्लांट की कटिंग को लगा लेना चाहिए। अब ये दूसरा क्रोटोन है, इसकी भी कटिंग मैं लगाना आपको बता देती हूँ। इस तरीके से आपको छः से सात इंची की कटिंग लेनी है और मिट्टी में दबा देनी है। छाया वाली जगह में इसको प्लेस कर देना है, जहाँ ये अच्छे से ग्रो हो पाए। आपका हेल्दी क्रोटोन का प्लांट तैयार हो जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।